नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Objective Center पर। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, हमारा 27 मार्च 2021 का UPPCL TGT2 का इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का दोस्तों ऑफिशियल पेपर है, जो कि दोस्तों फर्स्ट Shift का पेपर है। ठीक, तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल पार्ट को कवर करेंगे, जिसको कंप्यूटर पार्ट देखना दोस्तों वो लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाए, वहाँ पर हमने पूरे प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, आप वहाँ पर 2021 में जितने पेपर हुए थे सभी का वीडियो देख सकते हैं। और चाहे इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का हो, चाहे ट्रेड वाला हो या फिर कंप्यूटर वाला, सभी आप लोग देख सकते हैं। तो दोनों का अलग अलग प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, जाके देख लीजिए। अब यहाँ पर 27 मार्च 2021 में फर्स्ट Shift का जो पेपर है उसको हम लोग चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि दिए गए अनुप्रयोगों में से किसमें विद्युत चुंबकों का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो देखिए जो तापदीप्त द्वीप होता है, तो यानी कि इनकैंडिसेंट लैंप होता है, उसमें दोस्तों विद्युत चुंबकों का प्रयोग नहीं किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दूसरे नंबर का, कह रहा है कि प्राथमिक संचरण प्रणाली में निम्न में से किस वोल्टता स्तर का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो देखिए प्राथमिक संचरण प्रणाली में दोस्तों 33 केवी वोल्टता स्तर का प्रयोग नहीं किया जाता है। ठीक, और देखिए तीसरे नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहे हैं निम्न में से कौन सा डीसी जनरेटर में प्रेरित ईएमएफ की दिशा बताता है। तो देखिए डीसी जनरेटर में प्रेरित ईएमएफ की दिशा जो बताता है वह फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम रहता है। ठीक, तो फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौथा है कि गतिक प्रेरित ईएमएफ उत्पादित करने के लिए निम्न में से किसकी आवश्यकता होती है। तो देखिए गतिक प्रेरित ईएमएफ अगर आपको उत्पादित करना है तो चुंबकीय क्षेत्र, चालक और चालक और चुंबकीय क्षेत्र के बीच आपेक्षिक गति, तीनों की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर पांचवा कह रहा है कि भूमिगत यानी कि अंडरग्राउंड केबल प्रणाली के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो देखिए इसका है कि गलत कथन वो है कि उच्च रखरखाव लागत। और देखिए यहाँ पर छठा क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं है। तो देखिए जो लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं है वो है हमारा प्लेटिनम। ठीक, अब सातवां क्वेश्चन यहाँ पर कि 50 हर्ट्ज आपूर्ति के से पूरित और 960 आरपीएम की वास्तविक गति पर घूर्णी एक छह ध्रुव मोटर प्रेरण मोटर का प्रतिशत स्लिप ज्ञात कीजिए। तो परसेंटेज स्लिप जो होगा दोस्तों वो आएगा आपका 4%। देखिए यहाँ पर आठवां क्वेश्चन कह रहा है कि दिए गए आरेख के लिए एक परिक्रमण में एफ बल द्वारा कितना कार्य किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए एक परिक्रमण जो एफ बल द्वारा कार्य किया जाएगा वो रहेगा F into two pi into R joule. नौवां क्वेश्चन कि परिपथ में दिखाई गई मशीन की पहचान करें। यहाँ पर जो आपको मशीन दिखाया गया है वो है डीसी शंट मोटर। अब देखिए यहाँ पर दसवां क्वेश्चन है। दसवां क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि एक ढाई सौ वोल्ट चार ध्रुव तरंग कुंडलित डीसी श्रेणी मोटर के आर्मेचर में दो सौ सात सौ बयासी चालक हैं। इसमें संयुक्त आर्मेचर है और श्रेणी क्षेत्र प्रतिरोध जीरो दशमलव सात पाँच ओम है और जो मोटर है चालीस एम्पेयर की धारा लेती है। तो पश्च ईएमएफ की गणना कीजिए, तो ये आपका आएगा 220 वोल्ट।
ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि स्टैंडर्ड वायर गेज संख्या सात ऑब्लिक जीरो वाले केबल के अनुप्रस्थ काट क्या होगा? तो ये होगा बारह दशमलव सात एम एम। बारह नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर कह रहा कि जल विद्युत पावर स्टेशन यानी कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन के संदर्भ में निम्न विकल्पों में से गलत कथन का चयन करें। इसमें है कि इसमें बहुत कम पूंजी लागत लगती है, तो इसमें बहुत कम पूंजी लागत लगती है, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तेरह नंबर का क्वेश्चन है कि पवन ऊर्जा उत्पादन के संदर्भ में गलत कथन का चयन करें। तो देखिए पवन ऊर्जा के संबंध में जो गलत कथन है वो है कि पावर टरबाइन यंत्र की घूर्णक पत्तियों के सार्थक मात्रा में विद्युत उत्पादन हेतु बहुत कम क्षेत्र में घुमाव होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर चौथे यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि एक 220 वोल्ट डीसी मशीन में जीरो दशमलव पाँच ओम का आर्मेचर प्रतिरोध है, यदि पूर्ण भारा पूर्ण भार आर्मेचर धारा 20 एम्पियर है तो मशीन द्वारा पहला जनरेटर दूसरा मोटर के रूप में काम करने वाले प्रेरित ईएमएफ ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए जो जनरेटर के मशीन द्वारा यहाँ पर आएगा वो आएगा 230 वोल्ट और मोटर के द्वारा काम करने पर जो प्रेरित ईएमएफ होगा वो आपका 210 वोल्ट होगा। ठीक, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, तो देखिए यहाँ पर फ्लिप ऑन धारा मीटर अधिभार ट्रिप परिपथों में किस प्रकार के ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है? तो माप यंत्र ट्रांसफार्मर यानी कि इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि what is the phenomena in alternator which is caused by continuous fluctuation in load and it is prevented by the which winding. तो यहाँ पर होगा कि हंटिंग। तो hunting is a phenomena in alternator which is caused by continuous fluctuation in load and it is prevented by the damper winding. ठीक, अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि पूर्ण भार और शिखर भार के अनुपात को क्या कहते हैं? तो देखिए पूर्ण भार और शिखर भार के अनुपात को दोस्तों हम लोग बोलते हैं डाइवर्सिटी फैक्टर यानी कि विविधता गुणांक बोलते हैं। अट्ठारह नंबर का क्वेश्चन है कि संधारित्र परिवर्तन प्रेरण चल एकल कला मोटर की तुलना में संधारित्र परिवर्तन और चल एकल एकल कला प्रेरण मोटर के संदर्भ में दिए गए विकल्पों में से गलत कथन का चयन करें। तो ये होगा पूर्ण भार पर शक्ति गुणक दुर्बल होता है। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर कि इलेक्ट्रॉन के बारे में गलत कथन है कौन सा है? तो इलेक्ट्रॉन के बारे में निम्न में से कौन सा गलत कथन है? तो वह है कि इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान न्यूट्रॉन के द्रव्यमान के बराबर होता है, तो यही गलत कथन है। बीस नंबर क्वेश्चन है कि choose the wrong statement with respect to power converter. तो पावर कन्वर्टर के संदर्भ में दोस्तों जो गलत कथन है वो है कि cyclo converter are DC to AC converter. जो साइक्लो कन्वर्टर है वह डीसी टू एसी कन्वर्टर है, यही हमारा गलत कथन है।
अब देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि प्रतिदीप्तशील फ्लोरोसेंट ट्यूब परिपथ में प्रवर्तक स्टार्टर निम्न में से कौन सा कार्य करता है? तो वो है कि इलेक्ट्रोड के पूर्व तापन हेतु सबसे पहले परिपथ को पूरा करता है, दूसरा कि प्रज्वलन हेतु वोल्टता प्रक्षेप प्रदान करने के लिए परिपथ को विवृत करता है। तो यहाँ पर तीसरा करेक्ट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। बाईस नंबर क्वेश्चन है, दिए गए तंत्र में वोल्ट मापी पाठ्यांक की गणना करें। तो ये जो वोल्ट मापी पाठ्यांक है वो आएगा V R one equal to zero, V R two equal to zero, V R three equal to zero. Twenty three number का क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन भाप शक्ति केंद्र का हिस्सा नहीं है? तो वो है दोस्तों आपका पेन स्टॉक यानी कि पात नल। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि आठ ओम के चार प्रतिरोध समांतर में जुड़े हैं, परिपथ का नेट प्रतिरोध क्या होगा? तो वो होगा दोस्तों आपका दो ओम। अब देखिए अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव नंबर का, यहाँ पर कह रहा है कि सिरोपरी वितरण लाइनों में विभागीय संयोजन हेतु विद्युत ऊर्जा जोड़ा जाता है, तब इसमें किसका प्रयोग किया जाता है? तो वो रहता है हमारा टी जॉइंट। तो टी जॉइंट यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि identify the type of transformer in the given symbol. तो ये होगा दोस्तों आपका जो फिगर है ये current transformer with two core, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कम रख रखाव वाली मोटर है? तो देखिए जो कम रख रखाव वाली मोटर है वह डीसी श्रेणी मोटर है, ठीक। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि दिए गए परिपथ में धारा I am की गणना करें। तो यहाँ पर जो धारा I am है वो होगा आपका चार एम्पियर। अब देखिए ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which of the following methods of charging are used in charging of batteries. तो बैटरी के चार्जिंग के लिए दोस्तों कांस्टेंट वोल्टेज कांस्टेंट करंट और कांस्टेंट वोल्टेज कांस्टेंट करंट, इन तीनों विधि का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही हो जाएगा। तीस नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर, किसका उपयोग निर्वात मार्जक यानी कि वैक्यूम क्लीनर में किया जाता है? इसमें वास्तविक मोटर गति भार गति होती है। तो रहता हमारा यूनिवर्सल मोटर यानी कि सार्वत्रिक मोटर। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है कि एन वन वर्तनों वाले ट्रांसफार्मर की प्राथमिक कुंडलन में औसत ई एम एफ कितना होता है? तो ये होता है four F N one five M volt. अब देखिए यहाँ पर बत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है choose the wrong statement with respect to capacitor start induction run single phase motor. तो यहाँ पर जो गलत कथन है capacitor start induction run single phase motor के संदर्भ में, वही आपको चूज करना है। तो यहाँ पर है कि when the motor reach about seventy five percentage of full speed capacitor alone is disconnected. तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि एक डीसी शंट मशीन पंद्रह सौ आरपीएम और ढाई सौ वोल्ट का एसी ईएमएफ विकसित करती है। पचास एम्पियर की आर्मेचर धारा के लिए इसका बल आघूर्ण और विकसित यांत्रिक शक्ति क्या होगा? तो ये शक्ति होगा बारह दशमलव पाँच किलोवाट और बल आघूर्ण होगा seventy nine point six newton metre.
अगला क्वेश्चन है थर्टी फोर नंबर का, यहाँ पर कह रहा है किसी दी गई दिशा में एक प्रकाश स्रोत का की डट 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 प्रति इकाई ठोस कोण पर प्रकाश स्रोत द्वारा दी गई दीप्त फ्लक्स है। तो ये जो दीप्त फ्लक्स है दोस्तों ल्यूमिनस इंटेंसिटी यानी कि दीप्त तीव्रता है। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि दिए गए परिपथ में वोल्टता वी ए का मान ज्ञात करें, मान लें कि डायोड प्रतिरोध नगण्य है। यहाँ पर जो आएगा वो आएगा उन्नीस दशमलव सात वोल्ट। अब देखिए थर्टी सिक्स नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहे हैं कि जब लाइन का एक सिरा रुद्ध यानी कि डेड एंड होता है या कोना या तीव्र वक्र होता है तो लाइन में अधिक तनन होता है। अत्यधिक तनन से लाइन को निकालने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए स्ट्रेन इंसुलेटर यानी कि विकृत सह विद्युत रोधी का प्रयोग किया जाता है। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी मशीन यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है? तो देखिए जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है हमारा जनरेटर यानी कि जनित्र होता है। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है कि वात्या परिपथ वियोजक यानी कि एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर के संदर्भ में निम्न में से गलत कथन का चयन करें। तो ये होता है दोस्तों आपका कि धारा की भिन्न मानों के लिए आर की कालावधि समान नहीं होती है। Thirty nine number question, which of the following force are necessary for an indicating instrument. तो ये होगा आपका दोस्तों कि डिफ्लेक्टिंग फोर्स, कंट्रोलिंग फोर्स और डैम्पिंग फोर्स। तो यहाँ पर तीनों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। चालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस सेल का जीवन काल अन्य प्राइमरी सेल की तुलना में अधिकतम होता है, उच्चतम होता है? तो रहता है हमारा दोस्तों लिथियम सेल। तो लिथियम सेल यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। और फोर्टी वन नंबर का क्वेश्चन है कि प्रेरण मोटर के संदर्भ में किन परिवर्तनों का प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए दोस्तों direct one line starter, star delta starter और ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर, इन सभी का यूज किया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर दूसरा करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कौन सा मोटर नियत गति पर चलता है और जो भार स्थितियों पर निर्भर नहीं करता है? तो ये हमारा रहता है दोस्तों सिंक्रोनस मोटर यानी कि तुल्यकाली मोटर। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत चिन्ह की पहचान करें। तो यह है दोस्तों बजर का फिगर दिया गया है। फोर्टी फोर नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर कि निम्न में से विद्युत रोधी के गलत गुणों का चयन करें। तो ये जो गलत कथन है दोस्तों विद्युत रोधी के बारे में वो है कि इसमें विद्युत रोधी पदार्थ की अत्यंत न्यून आपेक्षिक विद्युतशीलता होनी चाहिए जिससे कि प्रवैद्युत सामर्थ्य अधिक हो। 45 नंबर क्वेश्चन है कि identify the warning sign show in the figure. तो ये जो वार्निंग साइन दिखाया गया चित्र में ये हमारा दोस्तों लेजर रेडिएशन का साइन दिखाया गया है। 46 नंबर क्वेश्चन के स्वपरिणामित्र के संदर्भ में विकल्प में जो गलत कथन है उसे चूज करना है। तो देखिए ऑटो ट्रांसफार्मर के लिए जो गलत कथन है वो है कि समान दक्षता के द्विकुंडली ट्रांसफार्मर की तुलना में ये अधिक महंगे होते हैं। ठीक, यही गलत कथन है।
47 नंबर क्वेश्चन है, what is an electrochemical electromechanical protective device which protect an electrical circuit from short circuit and overload. तो ये होगा दोस्तों मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। ठीक, यानी कि दोस्तों वह इलेक्ट्रोमैकेनिकल प्रोटेक्टिव डिवाइस कौन सा है जो दोस्तों ओवरलोड और दोस्तों शॉर्ट्स और जो इलेक्ट्रिकल सर्किट होता है उसको शॉर्ट सर्किट होने से बचाता है, वो हमारा मिनिएचर सर्किट ब्रेकर यानी कि एमसीबी होता है। 48 नंबर क्वेश्चन है कि डीसी शंट मोटर के लिए आर्मेचर नियंत्रण विधि के संबंध में गलत कथन का चयन करें। तो यह नियंत्रण प्रतिरोध में शक्ति हानि उच्च धारा निर्धार के कारण कम है, जिससे मोटर की उच्च दक्षता बढ़ जाती है। तो यहाँ पर इसका तीसरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन है 49 नंबर का, कहना कि यदि उच्च सामर्थ्य के एक चुंबक को चुंबकन के अधीन किया जाता है तो क्या होगा। तो ये पहले से ही संतृप्त होने के कारण यह कभी भी अधिक चुंबकन प्राप्त नहीं कर पाएगा। 50 नंबर क्वेश्चन है कि 12 ओम निर्धार के तीन प्रतिरोधक श्रेणी में जुड़े हैं, परिपथ का नेट प्रतिरोध क्या होगा। तो ये होगा दोस्तों हमारा 36 ओम। 51 नंबर क्वेश्चन है किसका उपयोग जल तापक या गीजर के तापन तत्वों में धारा को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है, जिससे पानी का तापमान किसके बीच नियंत्रित या स्थिर रहता है। तो ये रहता है दोस्तों कि हम लोग जो ताप स्थापित यानी कि थर्मोस्टेट का उपयोग जल तापक गीजर के तापन तत्वों में धारा को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है, जिससे पानी का जो तापमान होता है 32 डिग्री सेल्सियस से 88 डिग्री सेल्सियस के बीच नियंत्रित और स्थिर रहता है। 52 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उपकरण आवृत्ति और शक्ति में कोई परिवर्तन किए बिना विद्युत ऊर्जा को एक परिपथ से दूसरे परिपथ में स्थानांतरित करता है। तो रहता है दोस्तों हमारा ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर दोस्तों ये फ्रीक्वेंसी और पावर इन दोनों को चेंज नहीं करता है। ठीक, अब देखिए यहाँ पर 53 नंबर क्वेश्चन, दिए गए नेटवर्क में तार्किक क्रियात्मकता यानी कि लॉजिक फंक्शनलिटी की पहचान करें। तो ये होगा C equal to A plus B. 54 number question कि एसी को डीसी में बदलने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए एसी को डीसी में बदलने के लिए दोस्तों motor generator set, rotary converter और मर्करी आर्क रेक्टिफायर, इन सभी का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर चौथा यहाँ पर सही हो जाएगा। 55 नंबर क्वेश्चन है कि पीएमएमसी यंत्रों के संदर्भ में निम्न विकल्पों में से गलत का कथन चूज करें। तो देखिए यहाँ पर पीएमएमसी यंत्रों के संदर्भ में जो गलत कथन है कि इसका बल आघूर्ण या भार अनुपात निम्न होता है। छप्पन नंबर क्वेश्चन है कि छह पोल डीसी मशीन में आर्मेचर में डुप्लेक्स वेव बाइंडिंग है, कितने ब्रश उस मशीन में पदों की आवश्यकता होती है। तो वो रहता है दोस्तों हमारा छः।
57 नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्नलिखित उपकरण या यंत्र की पहचान करें। तो ये होगा दोस्तों फ्लैट नोच प्लायर की हमारा फिगर दिया गया है। 58 नंबर क्वेश्चन है कि in which material the conduction band and valence band are overlapped, तो वो रहता है दोस्तों हमारा कंडक्टर। निम्न में से कौन से चालक के उदाहरण हैं? तो देखिए चालक के उदाहरण चांदी है और तांबा है, बाकी पीवीसी, अभ्रक और माइका ये जी तीनों हैं दोस्तों, ये हमारे कुचालक हैं, इंसुलेटर हैं। साठ नंबर का क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर के संबंध में जो समीकरण सही है वो है दोस्तों कि I one upon I two equal to N two upon N one equal to V two upon V one. Sixty one number का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि निम्नांकित परीक्षण चित्र में उपकरण की पहचान करें और बताएं कि इसका प्रचालन वोल्टता प्रास क्या है। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो फिगर दर्शाया गया है इसका जो प्रचालन वोल्टता प्रास है दोस्तों ये है दोस्तों नियान परीक्षक सौ वाट से ढाई सौ सॉरी सौ वोल्ट से ढाई सौ वोल्ट। बासठ नंबर क्वेश्चन है कि डीसी शंट मोटर के लिए शंट क्षेत्र नियंत्रण विधि के संबंध में गलत कथन का चयन करें। तो है कि श्रेणी क्षेत्र रियोस्टेट में शक्ति हानि अत्यधिक होती है। सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि यदि आपूर्ति का कलाक्रम स्टेटर से जुड़े किन्हीं दो अग्रणों में बदलाव लाकर परिवर्तित कर दिया जाए तो तीन कला प्रेरण मोटर में क्या बदलाव आएगा? तो यह रहेगा कि स्टेटर में घूर्णी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा परिवर्तित हो जाएगी। सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन है कि गैर पारंपरिक विद्युत उत्पादन में निम्न में से किस स्रोत का उपयोग नहीं किया जाता है? तो वो रहता हमारा नाभिकीय। सिक्सटी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि जे वक्र V one T equal to ten cos two hundred T plus forty five degree volt and V two T equal to eight sine two hundred T plus fifteen degree volt दिए गए हैं, तो इन वोल्टताओं के मध्य जो कालांतर होगा वो दोस्तों एक सौ बीस डिग्री आएगा। छाछठ नंबर क्वेश्चन है कि सार्वत्रिक मोटर यानी कि यूनिवर्सल मोटर के संबंध में किन गति नियंत्रण विधियों का प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए दोस्तों मोटर के साथ श्रेणी में एक चर प्रतिरोध को जोड़कर नियंत्रित किया जा सकता है। एक क्षेत्र ध्रुव को विभिन्न बिंदुओं पर टैप करके किया जाता है और क्षेत्र तीव्रता को घटा बढ़ाकर गति को नियंत्रित किया जाता है, ये भी सही है। और अपकेंद्रीय तंत्र का उपयोग करके ये भी सही है। तो यहाँ पर दूसरा करेक्ट आंसर हो जाएगा वन टू थ्री। सड़सठ नंबर क्वेश्चन है कि 132 केवी और कितने केवी के बीच प्रत्यक्ष परिणमन उन शहरी क्षेत्रों में आम नीति बनाती बनती जा रही है जहाँ के स्थल साइड से कितने किलोवोल्ट पर 100 मेगावाट से अधिक विद्युत आर्थिक रूप से वितरित की जा सकती है। तो ये देखिए यहाँ पर एक ग्यारह के वी है और ग्यारह के वी ये रहेगा। अड़सठ नंबर क्वेश्चन है कि एक दशमलव सात एम एम स्क्वायर अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल के तांबे के तार की जो लंबाई ज्ञात करना है जिसमें जीरो दशमलव तीन ओम का प्रतिरोध है, तांबे की प्रतिरोधकता जो है जीरो दशमलव जीरो एक सात माइक्रो ओम मीटर दिया गया है, तो होगा दोस्तों आपका तीस मीटर।
सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि a three phase alternator है जे minimum of dot dot set of winding spaced dot dot apart around the stationary armature. तो ये होगा दोस्तों थ्री और one twenty degree. S C R का प्ररूपी स्विचन आवृत्ति होती है तो ये होती है पाँच सौ हर्ट्ज। देखिए यहाँ पर सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन है कि चल लौह यंत्रों यानी कि मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट के संदर्भ में निम्न विकल्पों में से गलत कथन का चयन करें। यह है कि ये अपने सरल निर्माण के कारण मजबूत नहीं होते हैं। सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन है कि मोटर प्रवर्तन परिपथ मोटर स्टार्टिंग सर्किट में प्रयुक्त निम्नांकित प्रतीक की पहचान करें। तो ये जो प्रतीक है दोस्तों स्टार डेल्टा प्रवर्तक का यहाँ पर प्रतीक दिया गया है। ऊर्जा मीटर के डब्ल्यू एच किसका मापक यंत्र है? तो ये किस प्रकार का है? तो ये इंटीग्रेटिंग टाइप का मापक यंत्र है। ठीक, सेवेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है कि नाभिकीय विद्युत स्टेशन यानी कि न्यूक्लियर इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही नहीं है? तो इसका संचालन कम विश्वसनीय है, यही गलत कथन है। सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि अधिप्लाव मार्ग यानी कि स्पिलवे विद्युत संयंत्रों में पाए जाते हैं। तो देखिए जो स्पिलवे पाया जा, जाता है यह हाइड्रो इलेक्ट्रिक विद्युत संयंत्र में पाए जाते हैं। सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि कौन सा भारतीय विद्युत इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल के नियम के अनुसार भूसंपर्कित और भूसंपर्कित उदासीन चालकों की पहचान तथा उनमें स्विच और कटआउट की स्थिति का वर्णन करता है? तो रहते हैं नियम संख्या thirty two. Seventy seven number question है, एक आठ ध्रुव डीसी जनरेटर में नौ सौ साठ आर्मेचर चालक और प्रति ध्रुव फ्लक्स बीस मिली वेबर हैं जो 500 आरपीएम पर चल रहा है। यदि आर्मेचर को सिंपलेक्स लैप कुंडली के रूप में जोड़ा जाए तो उत्पादित ईएमएफ की गणना करें तो यह आएगा आपका 160 वोल्ट। 78 नंबर क्वेश्चन है कि दिक लैम लैप कुंडलन डुप्लेक्स लैप वाइंडिंग में कुंडली फर्स्ट का अंत अग्रण किसके आरंभिक अग्रण से जुड़ा है? तो यह कुंडली थ्री के अग्रण से जुड़ा हुआ रहता है। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि एक चार ध्रुव तीन कला प्रत्यावर्तित में छत्तीस स्टेटर प्रखांच हैं और एक से आठ कुंडली विस्तृत हैं। कुंडलन का अंतराल गुणांक ज्ञात कीजिए तो ये होगा कास ट्वेंटी डिग्री। अब देखिए अगला क्वेश्चन है यहाँ पर अस्सी नंबर का, in which class of fire dry powder extinguisher are used. ये रहता है हमारा क्लास डी टाइप का। ठीक, तो क्लास डी टाइप के का जो आग होता है उसके लिए दोस्तों हम लोग ड्राई पाउडर अग्निशामक यंत्र का प्रयोग करते हैं। एट्टी वन नंबर का क्वेश्चन है, in underground cable over the metallic sheathed is applied a layer of dot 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 which consist of fibrous material like just like jute और हेसियन टेप। तो ये होगा आपका बेडिंग। निम्न में से कौन सक्रिय सेंसर नहीं है? तो सक्रिय सेंसर जो नहीं वो है दोस्तों डायफ्राम तो डायाफ्रागम, तो डायफ्रागम यानी कि तनुपट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 83 नंबर क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर में नमी से तेल संदूषण को कम करने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए दोस्तों सिलिका जल श्वासक का उपयोग किया जाता है और, और रबर डायाफ्राम का उपयोग किया जाता है, गैस कुशन का उपयोग किया जाता है, थर्मोसाइफन फिल्टर का भी प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर चौथा करेक्ट आंसर हो जाएगा 1 2 3 और 4। 84 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नांकित प्रतीक किस शक्ति इलेक्ट्रॉन उपकरण को दर्शाता है? तो ये रहता है दोस्तों हमारे एन चैनल मॉसफेट का फिगर दिया गया है। 85 नंबर क्वेश्चन, एक भार पर एसी वोल्टता प्रयुक्त की जाती है तथा प्रयुक्त वोल्टता का तरंग रूप और धारा निम्नांकित चित्र में दिखाया गया है। भार क्या हो सकता है? तो यह होता है शुद्ध जल भार। तो शुद्ध जल भार यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। 86 नंबर क्वेश्चन, एक संकेतक यंत्र में स्प्रिंग कंट्रोल का उपयोग किया जाता है। निम्न में से कौन सा कथन स्प्रिंग बनाने के लिए प्रयोग किए जाने वाले मिश्र धातु के लिए सही नहीं है? तो वह कि श्रांति के लिए निम्न प्रतिरोध है। चुंबक के दो ध्रुवों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को क्या कहा जाता है? तो देखिए चुंबक के दो ध्रुवों को मिलाने वाली जो काल्पनिक रेखा होती है उसे हम लोग दोस्तों चुंबकीय अक्ष यानी कि द मैग्नेटिक एक्सिस कहते हैं। 88 नंबर क्वेश्चन है, यदि डॉट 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 दिशा में धारा प्रवाहित कर रहे दो तारों को एक दूसरे के निकट लाया जाए तो उनके चुंबकीय क्षेत्र क्या करेंगे? तो दोस्तों ये होगा कि समान एक दूसरे को आकर्षित करेंगे और विपरीत एक दूसरे को विकर्षित करेंगे। तो यहाँ पर पहला और चौथा सही होगा, ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। 89 नंबर क्वेश्चन है, choose the wrong statement with respect to repulsion start induction run single phase motor. तो ये होगा two stator winding starting and running windings. 90 number का क्वेश्चन है कि शैथिल्य मोटर के संदर्भ में निम्न विकल्पों में से गलत कथन का चयन करती होगा कि समान बीमा की प्रेरण मोटर के आउटपुट का दो गुना होता है। 91 नंबर क्वेश्चन है कि एक भार पर एसी वोल्टता प्रयुक्त की जाती है और भार धारा स्रोत वोल्टता से 30 डिग्री के कोण पर अग्रगामी है। लोड तत्व क्या हो सकते हैं? तो आरसी भार हो सकता है। 92 नंबर क्वेश्चन है कि 500 आरपीएम पर चल रहे एक चार ध्रुव तीन कला प्रत्यावर्तित में 240 वर्तन प्रति कला है और 0.02 वेबर अभिवाह प्रति ध्रुव हैं। प्रत्यावर्तित के एक कला में प्रभावी वोल्टता ज्ञात कीजिए। ये आएगा दोस्तों 1.066 के वी. 93 नंबर क्वेश्चन है कि संकेंद्र कुंडल यानी कॉन्सेंट्रिक वाइंडिंग के संदर्भ में कथन जो गलत है उसे चूज करना है, तो है कि स्ट्रिप्ड फार्मर इज की आवश्यकता नहीं होती है। 94 number question, if a piece of magnetic material say soft iron is placed in a strong magnetic field of a solenoid it becomes, ये होगा magnetised by induction. 95 number question कि निम्नलिखित विकल्पों में से उस निर्देश का चयन करें जो विद्युत अग्नि के संदर्भ में गलत है। वो है कि जब आप भय संकेतक सुनेंगे तो पंखे या वायु परिसंचारित्र यानी कि एयर सर्कुलेटर बंद कर देंगे।
नाइन्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि बी I S तीस तिरालीस उन्नीस सौ छाछठ के अनुसार अल्टरनेटर के न्यूट्रल भू संपर्कन के लिए नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही है? तो ये होगा कि solid earthing, resistance earthing, resistance earthing, reactance earthing और इसके बाद है आर्क सप्रेशन कॉयल अर्थिंग। चौथ यहाँ पर चारों ऑप्शन सही हैं तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। 97 नंबर क्वेश्चन, तीन कला प्रेरण मोटर का स्टेटर किसके बराबर होता है? तो ये होता है दोस्तों तीन कला अल्टरनेटर के बराबर होता है। 98 नंबर क्वेश्चन है कि burden is usually expressed as the apparent power in dot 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 absorbed at the specified power factor and at the rated secondary current. तो वो वोल्टेज एम्पियर भरा जाएगा यहाँ पर। 99 नंबर क्वेश्चन है कि बायोगैस के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो देखिए बायोगैस के संबंध में जो कथन सही है वो है कि यह तुलनात्मक रूप से सरल होता है और इसे आसानी से उत्पादित किया जा सकता है। दूसरे घरेलू कचरे और जैव कचरे का निपटान उपयोगी और स्वस्थ तरीके से किया जा सकता है, ये भी सही है। और लकड़ी के उपयोग को कम करता है और कुछ हद तक वनों की कटाई को रोक सकता है। यहाँ पर वन टू थ्री सभी ऑप्शन सही हैं, चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चार सौ नौ यहाँ पर सौ नंबर क्वेश्चन है कि भूसंपर्कन के साथ साथ रक्षात्मक चालक हेतु किस रंग के तार को अधिमान्यता दी जाती है? तो वो रहता है हरे। तो अर्थिंग के लिए ग्रीन दिया जाता है, ठीक। अब देखिए एक सौ एक number question, underground cable varnished cambric is a dot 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 impregnated and coated with. तो यहाँ पर भरा जाएगा दोस्तों कॉटन क्लॉथ और varnish. The ratio of total number of slot by number of poles is known as pole pitch. परिपथ के किस प्रकार के मशीन का प्रयोग किया गया है? यहाँ पर जो मशीन है दोस्तों ये हमारा शॉर्ट शंट कंपाउंड जनरेटर यहाँ पर प्रयोग किया गया है। 104 नंबर क्वेश्चन है कि उत्पादन केंद्रों में किस वोल्टता का उपयोग किया जाता है? तो 11 केवीए का उपयोग किया जाता है। 105 नंबर क्वेश्चन है, the admittance of an AC network is determined as dot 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 if E is the voltage and I is the current. तो ये होगा दोस्तों आई बाई ई। 106 नंबर क्वेश्चन है कि दिए गए स्विच की पहचान करें। तो ये जो स्विच है दोस्तों इंटरमीडिएट स्विच है। और यहाँ पर 107 नंबर क्वेश्चन है कि डीसी विद्युत शक्ति संचरण के संबंध में कौन सा विकल्प सही नहीं है? वो है कि बहुत उच्च डीसी वोल्टता पर विद्युत उत्पादन आसान है। 108 नंबर क्वेश्चन है कि शून्य भार पर 11 के वी ए चार सौ चालीस वोल्ट और 100 के वी ए ट्रांसफार्मर के द्वितीयक वोल्टता 426 वोल्ट है। पूर्ण भार पर परिस्थिति में जीरो दशमलव नौ दो शक्ति गुणक पर द्वितीयक वोल्टता 410 वोल्ट है। ट्रांसफार्मर की प्रतिशत वोल्टेज का नियमन की गणना करें तो होगा तीन दशमलव नौ प्रतिशत। एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन, एक तीन कला प्रेरण मोटर छह ध्रुवों के लिए कुंडलित है, पचास हर्ट्ज आपूर्ति द्वारा आपूर्तित आपूर्तित है। यदि मशीन चार परसेंट स्लिप पर प्रचालित है तो घूर्णक में प्रेरित धारा की आवृत्ति ज्ञात कीजिए, ये आएगा हमारा दो हर्ट्ज। एक सौ दस नंबर क्वेश्चन है, material are slightly repelled by a magnet of very powerful strength only, ये रहेगा डायामैग्नेटिक। एक सौ ग्यारह number question, which of the following source are used in electrical power generation. तो इलेक्ट्रिकल पावर जनरेशन में दोस्तों sun, wind, water, fuel, nuclear energy, tidal, इन सभी का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर दूसरे यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत चालन के मामले में गति बलाघूर्ण संबंध वृत्तपात थर्ड को कैसे संदर्भित किया जाता है? तो यह चालन या मोटरी चालन ऋणात्मक गति और बल आघूर्ण के साथ अग्रगामी त्वरक वृत्तपात यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। एक सौ तेरह नंबर क्वेश्चन, जब भी संयोजित भार में परिवर्तन होता है तब प्रत्यावर्तित की टर्मिनल वोल्टता बदल जाती है। ऐसे प्रत्यावर्तित की वोल्टता पाथ की वजह से होता है जो कि निम्न कारण से होता है। तो ये होता है दोस्तों आपका आर्मेचर प्रति आर्मेचर क्षण प्रतिघात और आर्मेचर प्रतिक्रिया सभी के कारण होता है। तो ऑप्शन नंबर चौथे यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ चौदह नंबर क्वेश्चन, एक एस एफ सिक्स परिपथ वियोजक में एस एफ सिक्स गैस का उच्च दाब प्रवाह अचल ऋणात्मक आयन बनाने के लिए आर्क पथ में मुक्त इलेक्ट्रॉनों का तीव्रता से अवशोषण करता है जो आवेश वाहकों के रूप में अप्रभावी होते हैं। ठीक, एक सौ पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि ऊर्ध्व अंश निष्कासन टैपिंग्स को क्या कहा जाता है, जिसमें उपभोक्ता या लाइनों को विद्युत शक्ति की आपूर्ति करने के लिए निकाला जाता है, जहां से उपभोक्ताओं को विद्युत की आपूर्ति प्राप्त होती है। तो रहता हमारा डिस्ट्रीब्यूटर यानी कि वितरक। दिए गए परिपथ में वीएम का मान ज्ञात करें, तो यहाँ पर जो वीएम का मान होगा वो होगा माइनस थर्टी सिक्स वोल्ट। एक सौ सत्रह नंबर क्वेश्चन है, किस परिपथ में परिपथ के किसी भी बिंदु पर धारा समान होगी, तो रहेगा सीरीज सर्किट। और अट्ठारह नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर कि एक सर्किट में दो बिंदुओं पर वोल्टेज के अंतर को क्या कहा जाता है, तो इसे विभवांतर कहा जाता है। एक सौ उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि एक छः pole DC machine has duplex lap winding in the armature, how many parallel path exist in the machine. तो ये होगा दोस्तों बारह। अब देखिए एक सौ बीस नंबर क्वेश्चन है कि उस चालक को क्या कहेंगे जो किसी विद्युत प्रणाली उपकरण के कुचालक धात्विक भाग या निकाय को भू इलेक्ट्रोड से जोड़ता है, तो रहता है अर्थ कंटिन्यूटी कंडक्टर। एक सौ इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नांकित खुले नल वाक में भाग फर्स्ट की पहचान करें। यहाँ पर जो पहला भाग है यह हमारा तुर्क या स्पिंडल कहलाता है। एक सौ बाईस नंबर क्वेश्चन है कि in a synchronous motor the maximum torque which which the motor can develop without losing the synchronism is called. ये रहेगा हमारे दोस्तों पुल आउट टॉर्क। एक सौ तेईस नंबर क्वेश्चन है, what relay operate instantaneously when the fault quality quantity reach a predetermined value. ये रहेगा डिफिनिट करंट या वोल्टेज।
एक सौ चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि पारंपरिक विद्युत उत्पादन की तुलना में निम्न में से कौन सा विकल्प गैर पारंपरिक विद्युत ऊर्जा के संबंध में सही नहीं है? तो वह कि प्रचालन में अत्यधिक विश्वसनीय है। एक सौ पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत शक्ति संचरण के संबंध में कौन सा विकल्प सही नहीं है? वह कि संचरण में कम तांबे की आवश्यकता होती है। एक सौ छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि दिए गए परिपथ में प्रत्येक डायोड से प्रवाहित धारा का मान ज्ञात करें। डायोड पर वोल्टता पात जो है जीरो दशमलव सात वोल्ट दिया गया है, तो ये होगा दोस्तों चौदह दशमलव तीन मिली एम्पियर। एक सौ सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, जब एक प्रेरण मोटर के साथ तुलना की जाती है तो एक तुल्यकालीन मोटर जो होता है दोस्तों वो है कि सभी शक्ति गुणक पर काम कर, करता है, चाहे पश्चगामी हो या अग्रगामी, की दक्षता बहुत अच्छी होती है और महंगी हो। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यहाँ पर ए बी सी सही है। एक सौ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि एक तीन कला प्रेरण मोटर चार ध्रुवों के लिए कुंडलित है और पचास हर्ट्ज आपूर्ति द्वारा आपूर्तित है। यदि सर्पण चार प्रतिशत हो तो घूर्णक की आवृत्ति कितना होगा? तो चौदह सौ चौवालीस आर पी एम होगा। एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन है, एक छः ध्रुव तीन कला प्रत्यावर्तित है, एक हज़ार आर पी एम गति पर चलित है और आठ ध्रुव तीन कला प्रेरण मोटर को शक्ति की आपूर्ति करता है। यदि पूर्ण भार पर मोटर का सर्पण चार प्रतिशत है तो मोटर की पूर्ण भार की गति की गणना करें तो ये सात सौ बीस आर पी एम होगा। एक सौ तीस नंबर क्वेश्चन है कि किसी पृष्ठ की दीप्ति स्रोत से इसकी दूरी क्या होती है? तो यह दूरी जो के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है। एक सौ इकतीस नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि एसी चालन ड्राइव की तुलना में डीसी चालन के संबंध में गलत कथन का चयन करें। तो कह रहा है कि एसी मोटर से हल्के होते हैं। एक सौ बत्तीस नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर in case of capacitor parallel grouping which of the following statement are true. तो सही कथन कौन सा है कि voltage rating of capacitor should be higher than the supply voltage V S, और दूसरा कि polarity should be maintained in the case of polarised capacitor. तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर तीसरा सही होगा, पहला और दूसरा सही है। एक सौ तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि सूक्ष्म जल विद्युत प्रणाली यानी कि माइक्रो हाइडल इलेक्ट्रिक सिस्टम में निम्न में से किन्हें घटक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? तो रहता है पाइपलाइन, टरबाइन, कंट्रोल्स और इसके बाद डंप लोड। एक सौ चौंतीस number question, which of the following points are to be considered before selecting a pump for lifting the water. तो ये रहेगा दोस्तों the quality of water to be filled और height of water to be delivered at the time for lifting. यहाँ पर चौथा करेक्ट आंसर हो जाएगा, पहला, दूसरा और तीसरा। एक सौ पैंतीस नंबर क्वेश्चन की ज्वारीय शक्ति उत्पादन यानी कि टाइडल पावर जनरेशन के संदर्भ में गलत कथन जो है कि मछली प्रवास की कठिनाइयों से बचने के लिए ज्वारीय बाढ़ यानी कि टाइडल फेंसेज लगाई जाती हैं। एक सौ छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, कौन सा कथन प्रतिकर्षण प्रकार के एकल कला प्रेरण मोटर के निर्माण विशेषताओं के संबंध में सही है। तो वो है दोस्तों कि वितरित असमुन्नत ध्रुव प्रकार की स्टेटर कुंडली स्पाट क्रोड स्टेटर के प्रखाच में निवेशी होते हैं। दूसरे की एक घूर्णक वितरित कुंडली लैप या तरंग वहन करती है जो दिक् परिवर्तक के साथ जुड़ी होती है। और इसके बाद चौथा यहाँ पर से कि कार्बन ब्रुश दिक् परिवर्तक के विरुद्ध चलते हैं और आर्मेचर कुंडली के माध्यम से धारा का चलन करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नांकित प्रतीक की सहायता से मापन यंत्र के प्रकार की पहचान करें। तो ये है आपका मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट। तो यहाँ पर जो प्रतीक दर्शाया गया है मापन यंत्र का, यह दोस्तों हमारा मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट है। एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन से कारक विद्युत प्रघात की तीव्रता में सहायक होते हैं? तो देखिए, शरीर प्रतिरोध, मौसम की स्थिति, धारा का परिमाण और संपर्क अवधि, यह सभी सहायक होते हैं तो विद्युत प्रघात की तीव्रता में। ठीक, एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, द्विआधारी भिन्न zero point one one two का समतुल्य दशमलव क्या होगा? तो यह होगा जीरो दशमलव छः दो पाँच बीस टेन। ठीक, एक सौ चालीस नंबर क्वेश्चन है, एक ऐसी सामग्री है जिसमें डट के कुछ अभिलक्षण होते हैं। तो ये रहता है अर्धचालक, चालक और रोधक दोनों। ठीक, अब देखिए विद्युत सुरक्षा नियमों के संदर्भ में गलत कथन का चयन करिए। समस्या निवारक के दौरान अनावृत चालकों को स्पर्श करें। एक सौ बयालीस नंबर क्वेश्चन है कि यदि एक दस ओम के प्रतिरोधक से दो एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो इस पर वोल्टता का मान ज्ञात कीजिए। यह होगा दोस्तों बीस वोल्ट। त्रिक आर्मेचर कुंडलन में ब्रुश डट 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 खंड या खंडों से संपर्क करेगा तो यह होगा तीन। एक सौ चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि सौ वाट दो सौ तीस वोल्ट निर्धार के एक बल्ब के तप्त प्रतिरोध की गणना करें। यह होगा पाँच सौ उनतीस ओम। अब देखिए अगला क्वेश्चन है यहाँ पर एक सौ पैंतालीस नंबर का, एक प्रत्यावर्तित में भार हटाया जाता है, इसकी टर्मिनल वोल्टता पूर्ण भार पर 500 वोल्ट से बढ़कर शून्य भार पर 660 वोल्ट हो जाती है। पूर्ण भार पर प्रत्यावर्तित पर वोल्टता नियमन ज्ञात करें तो होगा 32%। एक सौ छियालीस नंबर क्वेश्चन है, एक डीसी श्रेणी मोटर 220 वोल्ट पर 40 एम्पियर कर्षित करती है और 800 आरपीएम पर चलती है। यदि आर्मेचर और क्षेत्र प्रतिरोध क्रमशः जीरो दशमलव दो ओम और जीरो दशमलव एक ओम हो तथा लौह और घर्षण हानि क्रमशः जीरो दशमलव पाँच किलो वाट हो तो मोटर का आउटपुट क्या होगा? तो ये सात दशमलव आठ दो किलो वाट होगा। एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि एक मापन यंत्र में निम्नांकित प्रतीक दिखाया गया है, प्रतीक का प्रयोग किससे है? तो ये दृष्टि धारा और प्रत्यावर्ती धारा मापन यंत्र से है। एक सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि एक घर में विद्युत भार का दैनिक उपयोग होता है, तो ये होता है दोस्तों प्रतिदिन दस घंटे चालीस वाट की ट्यूबलाइट, प्रतिदिन दस घंटे आठ वाट अस्सी वाट के चार पंखे, प्रतिदिन पाँच घंटे 120 वाट के एक टेलीविज़न उपग्रह ऊर्जा की प्रतिदिन खपत ज्ञात करें तो होगा चार दशमलव आठ। अब देखिए एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन है कि एक एकल कला ट्रांसफार्मर में प्रति वोल्ट वर्तनों की संख्या आठ है। ट्रांसफार्मर की प्राथमिक वोल्टता और द्वितीयक वोल्टता क्रमशः 110 वोल्ट और 25 वोल्ट है। प्राथमिक वर्तनों एन टू और द्वितीयक वर्तनों एन टू का मान क्या होगा? तो एन वन और एन टू का जो मान होगा, एन वन का मान होगा आठ सौ अस्सी, एन टू का मान होगा दो सौ। डेढ़ सौ नंबर का क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा विकल्प परमाणु के अभिकेंद्रीय भाग हैं? तो ये होता है दोस्तों न्यूक्लियस। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा कंप्लीट होता है UPPCL TG2 का ये वाला पेपर। तो अगर दोस्तों आपको और पेपर देखना है 2021 का, तो प्लेलिस्ट का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, आप वहां से जाके देख सकते हैं। जिसको पीडीएफ चाहिए वो लोग दोस्तों ये Objective Center नाम का जो टेलीग्राम है उसे ज्वाइन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो लोगो दिख रहा है इसी नाम से आप लोग सर्च करिएगा Objective Center टेलीग्राम पर, तो वहाँ पर टेलीग्राम आ जाएगा चैनल, और वहाँ पर प्रोफाइल में जाइएगा और वहाँ पर देखिएगा फाइल्स का एक सेक्शन मिलेगा, वहाँ पर जाके आप अपना पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। लेकिन नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.